Hello everyone, welcome you all at Lokesh sir unlimited study zone. So बच्चों, आज हमारे इस टॉपिक का application of derivative particular topic का थर्ड लेक्चर है और इसके अंदर का टॉपिक भी थर्ड है। लेक्चर नंबर थर्ड है, टॉपिक नंबर भी थर्ड है, एक्सरसाइज भी थर्ड है, मतलब 6.3 हम करने जा रहे हैं। और मोटे तौर पे आज जो हमारी कंसेप्ट, जिस कंसेप्ट को हम लर्न करने जा रहे हैं बच्चों, उस कंसेप्ट का नाम है maxima एंड minima. जी हाँ, इस कंसेप्ट का नाम है बेटा maxima एंड minima. तो इस कंसेप्ट ने हमको बेसिकली करना क्या है, देखिए स्क्रीन पर। आपके पास कोई फंक्शन है, आपके पास कोई फंक्शन दिया गया है। फॉर एग्जांपल आपके पास मैंने फंक्शन दे दिया f x equal to x cube plus six x square plus seven x plus eight. मैंने आपको इसका डोमेन नहीं दिया। अगर मैं डोमेन नहीं दूंगा तो अंडरस्टूड है बेटा कि आपका जो डोमेन डिजाइन होगा वो माइनस इन्फिनिटी टू इन्फिनिटी, मतलब कि ऑल रियल नंबर की फॉर्म में डिजाइन होगा। ठीक है, तो इस केस में आप यदि इस फंक्शन का ग्राफ बनाएंगे, जो कि इम्पॉसिबल है, फिर भी समझ लेते हैं कि हमने इस फंक्शन का कहीं पर ग्राफ बना लिया। ओके, तो माइनस इन्फिनिटी से प्लस इन्फिनिटी के बीच में इस फंक्शन का ग्राफ बनाया। अब कुछ जगहों पर इसकी वैल्यू बहुत ज़्यादा मिल गई, मतलब हाईएस्ट वैल्यू, और कुछ जगहों पर इसकी वैल्यू कम मिल गई। ये देखिए, इस तरीके से ये फंक्शन जो है आगे बढ़ रहा है, पीछे जा रहा है, कुछ भी हो सकता है, क्योंकि हम ग्राफ बनाने की बात नहीं कर रहे हैं, हम कह रहे हैं ग्राफ शायद ऐसा कुछ होगा। तो आप देख रहे हैं कि इन सिचुएशन में आपको कुछ पॉइंट पर आपको क्या मिल रहा है, कुछ पॉइंट पर आपको हिल मिल रहा है, मतलब कि मैक्सिमम वैल्यू आपको मिल रही है। तो इनको आप कह सकते हैं कि इन पॉइंट्स पर आपको जो है वो क्या मिल रहा है, हिल मिल रहा है। तो बेटा यहाँ पे मैंने ये बताया कि यदि मेरे पास कोई फंक्शन है y और x में, suppose we have the function y is equals to f x, so इसका एक डेफिनेटली ग्राफ होगा। अब वो ग्राफ बेटा कुछ वैल्यूज पे ज़्यादा वैल्यू लेगा, हाईएस्ट वैल्यू लेगा, और कुछ जगह पर लोएस्ट वैल्यू लेगा, कुछ वैल्यू पर मिनिमम वैल्यू अटेन करेगा।
आपको मैंने बताया था कि ग्राफ किस जगह पर आकर के हाईएस्ट वैल्यू लेता है और लोएस्ट वैल्यू लेता है। ग्राफ उन जगह पर हाईएस्ट और लोएस्ट वैल्यू लेता है जहाँ पर फ़ंक्शन आराम करता है, मतलब f dash x equal to zero, मतलब फ़ंक्शन उन पॉइंट पर क्या करता है, रेस्ट करता है और उस पर कांस्टेंट फ़ंक्शन का नेचर अटेंड कर लेता है। देखिए यहाँ पे ये फ़ंक्शन कांस्टेंट है इस पॉइंट पे, इस पॉइंट पे भी ये कांस्टेंट फ़ंक्शन है, इस पॉइंट पे भी ये कांस्टेंट फ़ंक्शन है, इधर भी ये कांस्टेंट फ़ंक्शन है। तो इन पॉइंट पर ये फ़ंक्शन एक कांस्टेंट नेचर अटेन कर रहा है। तो ये सपोज ये पॉइंट सी वन है, ये पॉइंट सी टू है, ये पॉइंट सी थ्री है, ये पॉइंट सी फोर है, ऐसे कई सारे पॉइंट हो सकते हैं। ये पॉइंट सी फाइव है। मतलब एक फ़ंक्शन अपनी जिंदगी में कई बार मैक्सिमम और कई बार मिनिमम वैल्यू गेन कर सकता है, कई बार, कई बार ज़्यादा वैल्यू, कई बार कम वैल्यू गेन कर सकता है। तो ये जो सारे पॉइंट हैं, इन सब पर आपने एक नेचर देखा है कि इन हर पॉइंट पर एफ डैश एक्स की वैल्यू क्या है, ज़ीरो है। इस सी वन पॉइंट पर भी एफ डैश एक्स की वैल्यू क्या है, ज़ीरो है। तो मोर क्लियरली मैं इसको लिख सकता हूं कि f dash c one equal to zero. अगला इस पॉइंट पर भी स्लोप ज़ीरो हो रहा है, so f dash c two equal to zero. तो आपके पास कई सारे पॉइंट आ रहे हैं, जैसे यहाँ पे सी वन पे वैल्यू मैक्सिमम है, सी थ्री पे वैल्यू भी मैक्सिमम है और सी फाइव पे भी वैल्यू मैक्सिमम है। बेटा जिन जिन पॉइंट पर ये वैल्यू मैक्सिमम है इनको बोलते हैं point of local maxima. Yes, तो ये पॉइंट ऑफ लोकल maxima है। अब बात करते हैं, देखिए कुछ वैल्यू है जिन पर पॉइंट वैल्यू मिनिमम भी है, तो C two, C four, okay, और यहाँ पे पॉइंट सी सिक्स ले लीजिए, सी सिक्स ये क्या है बेटा, point of local minima. Clear हुआ कि नहीं हुआ? तो ये आपको पॉइंट मिल गए लोकल maxima के और ये पॉइंट मिल गए लोकल minima के। क्लियर कि नॉट क्लियर? ओके, अब इन पर जो वैल्यू आएगी वो इनकी, जैसे आपने वैल्यू निकाली एफ सी वन, फ़ंक्शन की वैल्यू किस पे निकाली, सी वन पर, तो लोकल मैक्सिमम वैल्यू निकलेगी एफ सी वन निकलेगी, एफ सी थ्री निकलेगी, एफ सी फाइव निकलेगी। ये देखिए, ये कहलाएगी लोकल मैक्सिमम वैल्यू। बोलिए क्लियर कि नॉट क्लियर?
हाँ, ये कुछ ऐसा है कि आप एक पहाड़ चढ़ रहे हो, आप एक पहाड़ चढ़ रहे हो, तो ये आपने पहला एक छोटा पहाड़ चढ़ा, फिर आपने एक और पहाड़ चढ़ा, फिर एक और छोटा सा पहाड़ आया, फिर एक और बड़ा सा पहाड़ आया, फिर एक और छोटा सा पहाड़, फिर और थोड़ा उससे बड़ा पहाड़। तो बेटा आप देख रहे हैं कि आप की कई सारी वैल्यू पे आप अपनी मैक्सिमम वैल्यू अटेन कर सकते हो। पहला आपने जो पहाड़ चढ़ा, जहां आपने झंडा फहराया पहाड़ की चोटी पर, वो था सी वन पॉइंट, तो ये भी मैक्स मैक्सिमम लोकल मैक्सिमम हो गया। ये हो गया सी टू पॉइंट, ये हो गया सी थ्री पॉइंट, ये हो गया सी फोर पॉइंट, ये हो गया सी फाइव, ये हो गया सी सिक्स और ये हो गया सी सेवन। ये सबके सब क्या हैं? ये पॉइंट ऑफ लोकल maxima है। ये जितने भी आपने C one, C two, C three, C four, C five, C six और सी सेवन निकाले हैं, इन सब पर एफ डैश एक्स की वैल्यू जीरो है। आप देख सकते हैं ऊपर पे फंक्शन रेस्ट कर रहा है। तो ये सब पॉइंट जो हैं ये क्या कहलाएंगे? पॉइंट ऑफ लोकल maxima. और ये जो नीचे वाले पॉइंट हैं ये सब कहलाएंगे पॉइंट ऑफ लोकल minima. इसे आप सी, इसे डी वन ले लो, इसे आप डी टू ले लो, इसे आप डी थ्री ले लो, इसे आप डी फोर ले लो, इस वाले को आप डी फाइव ले लो, इस वाले को आप डी सिक्स ले लो। तो ये पॉइंट कहलाएंगे पॉइंट ऑफ लोकल minima. ये रेड कलर से जितने पॉइंट आए हैं ये सब कहलाएंगे पॉइंट ऑफ लोकल minima. बोलिए क्लियर बेटा? हाँ। अब यदि आपको आपकी जिंदगी में आपको इंटरवल दे दिया गया है, भाई माइनस इन्फिनिटी से प्लस इन्फिनिटी तो एक बात थी, क्योंकि किसी को ना माइनस इन्फिनिटी का पता ना प्लस इन्फिनिटी का पता। तो आप इसमें जैसे मैं आपसे बोलूं Sanchari की बताइए अपनी जिंदगी के हाईएस्ट मार्क्स आज तक आपने कितने ऑब्टेन करे हैं, तो आप नहीं बता सकते हैं। क्यों? क्योंकि आपकी जिंदगी अभी खत्म कहाँ हुई है जो आप बता दोगे कि मेरी जिंदगी के हाईएस्ट मार्क्स हैं। <clears throat> ये तो उस दिन बता पाएगा व्यक्ति जिस दिन उसको इस दुनिया छोड़ के जाना होगा, क्योंकि उसे पता चल जाएगा कि अब मेरी जिंदगी यहाँ पे स्टॉप हो गई है। क्लियर ना?
हाँ, तो अगर आप किसी फंक्शन को इंटरवल में बांध देते हो कि ये तुम्हारी बर्थ डेट है और ये तुम्हारी डेड डेट है, मतलब इंटरवल इतने में है। अब देखिए, समझिए मैं क्या बताना चाह रहा हूं आपको। ये फंक्शन यहां से शुरू हुआ, मान लीजिए इसकी इस पॉइंट पर वैल्यू ये है, फिर इसके बाद ये फंक्शन बढ़ना शुरू हुआ। हम्म, अब देखिए, अभी तक का जो हम बात कर रहे थे बच्चों, उसमें इंटरवल ओपन था, minus infinity to plus infinity था, मतलब ना पीछे का पता ना आगे का पता, ना एग्जैक्टली किस दिन पैदा हुआ फंक्शन उस दिन का पता और किस वैल्यू पे मर गया उस वैल्यू का पता नहीं। बट अब हमको पता है कि फंक्शन ए पॉइंट पे पैदा हो रहा है और बी पॉइंट पे डेड हो रहा है। अब इसके <clears throat> ऊपर जब आपको ये पता है कि फंक्शन इस तारीख को पैदा हुआ है, इस तारीख को मर गया है, तो आप उस समय आप बता सकते हैं कि इस फंक्शन की सबसे हाईएस्ट वैल्यू कब रही होगी। तो वो जैसे इस ग्राफ में दिख रही है, ये जो पॉइंट है सपोज सी, इस पर देखिए इसकी पूरी जिंदगी में सबसे बड़ी वैल्यू है। तो ये क्या कहलाएगा बेटा? ये कहलाएगा ये point C, point of absolute maxima. क्या कहलाएगा बेटा? <clears throat> क्या कहलाएगा बेटा? जी हाँ, ये कहलाएगा पॉइंट ऑफ एब्सोल्यूट maxima, क्योंकि इस ग्राफ की पूरे जीवन में इसकी वैल्यू इस पॉइंट पर सबसे ज्यादा हो रही है, सर्वाधिक हो रही है। ऐसे देख लो, अब इस पॉइंट पर जो वैल्यू निकलेगी y की, ये जो वैल्यू निकलेगी बेटा, इसका क्या नाम होगा? एफ सी, क्योंकि इनपुट सी है और वैल्यू निकली है एफ सी। तो जो एफ सी निकलेगी बेटा इस पॉइंट पर, सी क्या हो गया? पॉइंट ऑफ एब्सोल्यूट maxima, और एफ ऑफ सी जो निकलेगी बेटा उसे आप बोलोगे एब्सोल्यूट मैक्सिमम वैल्यू, उसे आप कहेंगे absolute maximum value. So this point is called point of absolute maxima, और ये वैल्यू कहलाएगी एब्सोल्यूट मैक्सिमम वैल्यू। इसी तरीके से इस ग्राफ के पूरे जीवन काल में, पूरे क्लोज इंटरवल में, क्योंकि ग्राफ में क्लोज इंटरवल था, एक पॉइंट होगा जिस पर सबसे वैल्यू इस ग्राफ की मिनिमम मिल रही है। तो देखिए भी ये जो ग्राफ है सबसे कम वैल्यू किस पॉइंट पर ले रहा है, ये देखिए एकदम एंड पॉइंट पर, बी पॉइंट पर, एंड पॉइंट पर। हो सकता था कि ये बीच में कहीं पर ले ले, मान लीजिए ये यहां से चलता और ये और नीचे आ जाता तो यहां भी ले सकता था। तो ये वैल्यू, बट फिलहाल मैं इस तरीके से बात कर रहा हूं कि मिनिमम वैल्यू आपको इस पर मिल रही है, बी पर।
मतलब एंड पॉइंट पर मिल रही तो मिल रही है। तो ये जो पॉइंट कहलाएगा इस ग्राफ को देख करके, ये क्या कहलाएगा? पॉइंट ऑफ एब्सोल्यूट minima. तो यहाँ पे बी जो है that is called point of absolute minima. बोलो समझ में आया कि नहीं आया? और इस पर जो वैल्यू कहलाएगी F of B, that is called absolute minimum value. तो ये जो वैल्यू होगी ये होगी बेटा एब्सोल्यूट मिनिमम वैल्यू। तो मैंने आपको बता दिया पॉइंट ऑफ एब्सोल्यूट maxima क्या होता है, उस पर वैल्यू जो होती है that is called absolute maximum value. Absolute मतलब जिंदगी की सबसे ज्यादा, है ना। पहाड़ तो कई चढ़े मगर माउंट एवरेस्ट एक ही है, ठीक है ना। तो उस पर जो हाइट निकलेगी वो कहलाएगी एब्सोल्यूट मैक्सिमम वैल्यू, और जिस तारीख को चढ़े होगे वो कहलाएगा point of absolute maxima. Clear बेटा? <clears throat> हाँ, तो जो सबसे ऊंचा है, सबसे बड़ी वैल्यू है, वो एब्सोल्यूट वाला है, और बाकी के सब क्या कहलाएंगे? लोकल। अरे ये सब तो चलता रहता है, ठीक है ना। लोकल आप कितने भी हाईएस्ट मार्क्स कर लो, कोई नहीं पूछता है, हर कोई जिंदगी के सबसे हाईएस्ट को पूछता है। तो that is called absolute maximum, point of absolute maximum, और उस पर जो वैल्यू मिलेगी वो कहलाएगी point of absolute maxima, sorry absolute maximum value, ठीक है। इसी तरीके से मैंने आपको बताया सबसे कम वैल्यू जो मिलेगी that is called absolute minimum value, और जिस पॉइंट पर मिलेगी that is called point of absolute minima. चलिए तो चैप्टर की शुरुआत करते हैं। अब हम पहचानेंगे कैसे कि फंक्शन कहाँ पर मैक्सिमम है, कहाँ पे मिनिमम है। ग्राफ तो बना नहीं सकते हैं। तो सबसे पहले देखिए कि maxima minima कहाँ कहाँ पे हो सकते हैं, हमको किन किन पॉइंट को ऑब्जर्व करना है। पॉइंट्स टू ऑब्जर्व। युवराज अगला क्वेश्चन करो, don't disturb. Points to observe कि फंक्शन कहाँ कहाँ पर मैक्सिमम और मिनिमम वैल्यू दे सकता है। चलिए देखिए, पहली चीज फंक्शन मैक्सिमम और मिनिमम वैल्यू कहाँ दे सकता है? एट क्रिटिकल पॉइंट। जी हाँ, एट क्रिटिकल पॉइंट मतलब वो पॉइंट जिन पर स्लोप क्या होता है? जीरो, यानी फंक्शन रेस्ट करता है। तो फंक्शन रेस्ट कब करता है? जब वो या तो टॉप पे होता है, यानी इंक्रीजिंग से डिक्रीजिंग में बदल रहा होता है, उस समय उसका स्लोप पल भर के लिए जीरो होता है, या दूसरा डिक्रीजिंग से इंक्रीजिंग में जाएगा, तब फंक्शन जीरो हो रहा होता है। अगर इंक्रीजिंग से डिक्रीजिंग में जाएगा तो जो पॉइंट ऑफ रेस्ट होगा वो कहलाएगा पॉइंट ऑफ maxima.
अगर डिक्रीजिंग से इंक्रीजिंग में जाएगा तो जो रेस्ट जिस पॉइंट पे करेगा, सपोज ये पॉइंट है, तो ये जो पॉइंट है इस समय ये कहलाएगा पॉइंट ऑफ minima. क्या कहलाएगा बेटा? पॉइंट ऑफ minima कहलाएगा ये, ठीक है ना। तो इंक्रीजिंग से डिक्रीजिंग जाते समय आपको क्या मिलेगा? पॉइंट ऑफ maxima. और डिक्रीजिंग से इंक्रीजिंग जाते समय आपको क्या मिलेगा? Point of minima. तो ये दोनों क्या है? ये क्रिटिकल पॉइंट है। क्यों? क्योंकि इन दोनों पर जो स्लोप की वैल्यू क्या होगी? जीरो होगी। तो पहला ऑब्जर्वेशन हमारा ये है कि हमको कहाँ पर बेटा फंक्शन हमको maxima minima मिल सकता है, उत्तर निकाल लिया हमने, हमको फंक्शन maxima minima मिल सकता है क्रिटिकल पॉइंट पर। दूसरा कहाँ पे मिल सकता है? At point of not differentiability. जी हाँ, डिफरेंशिएबिलिटी, ये भी एक पॉइंट है जिस पर हमको फंक्शन क्या मिल सकता है? Not sorry maximum या मिनिमम मिल सकता है पॉइंट ऑफ not differentiability पर। ये देखिए, ये देखिए not differentiability है, मगर इसी पॉइंट पर ये फंक्शन अपनी सबसे कम वैल्यू रखे हुए है। ये वाई एक्सिस है और ये एक्स एक्सिस है। आपको पता है कि इस पॉइंट पे ये फंक्शन का डिफरेंशिएशन नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? क्योंकि शार्प एज है। तो मगर ये भी पॉइंट है कि इस पॉइंट पे भी फंक्शन जो है not differentiable जिस पॉइंट पे है वहां पे भी मैक्सिमम या मिनिमम वैल्यू ले सकता है। ज्यादा दूर नहीं, y equal to mod x आपने देखा होगा, तो y equal to mod x जो होता है x equal to zero पे अपनी मिनिमम वैल्यू रखता है, क्योंकि इसकी सबसे छोटी वैल्यू जीरो है। बट ध्यान से देखिए, ये जो point x equal to zero है ये पॉइंट ऑफ not differentiability है। तो दूसरा ठिकाना क्या हो गया? पॉइंट ऑफ not differentiability, जहां पे फंक्शन डिफरेंशिएबल नहीं होगा। तीसरा कहां पे फंक्शन मैक्सिमम या मिनिमम हो सकता है? तीसरा होगा एंड पॉइंट। और भैया एंड पॉइंट आप तभी लगा सकते हो जब आपको एंड पॉइंट पता हो, मतलब क्लोज इंटरवल दिया गया हो। जी हाँ, applicable for close interval only. तो अगर आपके पास क्लोज इंटरवल है तो आपका फंक्शन उस समय इन सॉरी maxima या minima एंड पॉइंट पे भी हो सकता है। जैसे मैं फिलहाल आपके सामने एक ग्राफ बना दूं, ये देखिए मैंने आपको डोमेन दे दी है, x belongs to a to b close interval. अब मैं एक ग्राफ बना रहा हूं, देखिए ये a ये देखिए, ये बी। तो कोई बुरी बात नहीं है। ये देखिए, ए पर हाईएस्ट वैल्यू रिटेन कर रहा है, कर सकता है, और बी पर लोएस्ट वैल्यू रिटेन कर रहा है। ठीक है ना? बाकी सारे पॉइंट मिल रहे हैं आपको। ये देखिए कि पॉइंट ही एक पॉइंट ही है, बट ये सब क्या बन जाएँगे? लोकल बन जाएँगे। और ये इस पर हाईएस्ट और इस पर लोएस्ट, मतलब एब्सोल्यूट मैक्सिमम वैल्यू और एब्सोल्यूट मिनिमम वैल्यू आपको रिटेन कर रहा है। तो समझाने का उद्देश्य ये है कि डिफरेंशिएशन, सॉरी, मतलब कोई फंक्शन कहाँ कहाँ पर maxima या minima हो सकता है, अपनी कहाँ कहाँ पर मैक्सिमम मिनिमम मिनिमम वैल्यू रख सकता है। तो मैंने तीन आपको आंसर बताए। नंबर वन, एक क्रिटिकल पॉइंट पर जहाँ स्लोप जीरो होगा, जहाँ पर फंक्शन कहेगा ये आराम का मामला है। दूसरा, पॉइंट ऑफ नॉट डिफरेंशिएबिलिटी पर, और तीसरा एंड पॉइंट पर। अब एंड पॉइंट वाली कंडीशन तभी लगेगी जब आपको क्लोज इंटरवल दिया गया होगा, तभी आप एंड पॉइंट की बात करेंगे। और जब आपको क्लोज इंटरवल दिया ही नहीं गया है तो आपको पता ही नहीं है कि एंड पॉइंट क्या है, तो वहाँ पर आप एंड पॉइंट की बात नहीं करेंगे। चलिए तो करते हैं क्वेश्चन, इतनी नॉलेज काफी है। देखते हैं पहला सवाल, find the maximum and minimum values if any of the following function given by. अब कहेगा सर मैक्सिमम और मिनिमम वैल्यू if any अगर एग्जिस्ट कर रही है तो क्यों? क्या कोई ऐसे फंक्शन होते हैं जिनकी मैक्सिमम वैल्यू एग्जिस्ट ना करेगी? बिल्कुल होते हैं। मैं आपके सामने एक ग्राफ बना रहा हूं, ये देखिए पैराबोला है, ये ये पैराबोला है। इस पैराबोला का नाम है y equal to x square. अब ध्यान से देखिए, इसकी मिनिमम वैल्यू तो एग्जिस्ट करेगी x equal to zero पर, बट इसकी मिनिमम मैक्सिमम वैल्यू तो ये तो जाती जा रही है, पैराबोला रुकने का कभी नाम नहीं ले रहा है। तो यहां पर कोई कहे कि इसकी मैक्सिमम वैल्यू बताओ तो हाथ जोड़ लो भैया, नहीं बता सकते, कैन नॉट बी सेड, क्योंकि ये इन्फिनिटी की तरफ ट्रेवल कर रहा है। ये आप इसकी maximum value equal to infinity कह सकते हो कि हमको जानकारी नहीं कि एग्जैक्ट कोई हम डिजिट बता दें इसकी, क्योंकि ये रुकने वाला ही नहीं है। एक्स बढ़ता जाएगा और वाई भी बढ़ता जाएगा, ठीक है ना। तो मिनिमम वैल्यू आप बता सकते हो यहाँ पे। अगर कोई बोले कि यहाँ पे भैया मिनिमम वैल्यू क्या है इस फंक्शन की, जीरो, तो जरूरी नहीं कि हर फंक्शन की मैक्सिमम और मिनिमम वैल्यू मिले। हो सकता है किसी में मैक्सिमम मिल जाए, हो सकता है किसी में मिनिमम मिल जाए, हो सकता है किसी में दोनों ना मिले। अब वो दोनों जिसमें नहीं मिलेगी मतलब वो कांस्टेंट फंक्शन होगा, जैसे ये एक फंक्शन है।
कांस्टेंट फ़ंक्शन। अब इस फ़ंक्शन का नाम है y इक्वल टू थ्री। अब हमेशा ये थ्री की हाइट लेके चलता रहता है। अब इसमें क्या मैक्सिमम क्या मिनिमम, कुछ नहीं, एक ही तो फ़ंक्शन है ये। कांस्टेंट फ़ंक्शन में क्या मैक्सिमम क्या मिनिमम, कुछ नहीं। तो इसलिए मतलब फ़ंक्शन में मैक्सिमम वैल्यू हो भी सकती है, नहीं भी हो सकती है। आप अपने मन से ये मत सोच लेना कि फ़ंक्शन है तो मैक्सिमम भी देगा, मिनिमम भी देगा, नहीं, ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है। चलिए देखते हैं क्वेश्चन पहला। तो कह रहा है कि अगर इसमें मैक्सिमम या मिनिमम वैल्यू एग्जिस्ट करें तो बताइए कि फ़ंक्शन की मैक्सिमम और मिनिमम वैल्यू क्या होगी। ठीक है, देखिए पहला क्वेश्चन हमारे पास f x equal to two x plus one का whole square plus three plus three. बेटा फ़ंक्शन है हमारे पास f x equal to two x plus one का होल स्क्वायर प्लस थ्री। ठीक है, कह रहा है, क्या कह रहा है, find the maximum and minimum value. ओहो, हमको वैल्यू बस बताना है, हमको वैल्यू बस बताना है, ये नहीं बताया बताना है कि किस पॉइंट पर वैल्यू इसकी होगी। तो देखिए भाई साहब, इसको आप y ले दे सकते हैं, तो y equal to two x plus one का होल स्क्वायर प्लस थ्री। अब आप देख रहे हैं कि ये नंबर जो है होल स्क्वायर है, तो दुनिया का किसी भी नंबर का whole square two x plus one का होल स्क्वायर जो होगा हमेशा या तो ज़ीरो हो सकता है या ज़ीरो से बड़ा होगा, क्योंकि स्क्वायरिक नंबर कभी ज़ीरो से छोटा नहीं हो सकता है। बोलो बेटा, यस कि नो? कोई स्क्वायरिक नंबर है तो ज़ीरो से छोटा तो हो नहीं सकता है, या तो वो ज़ीरो के इक्वल होगा या ज़ीरो से बड़ा होगा। बोलिए यस कि नो? ओके, तो since two x plus one का whole square is always greater than और इक्वल टू ज़ीरो, सो अपन को क्या बनाना है, टू एक्स प्लस वन का होल स्क्वायर प्लस थ्री। तो मैंने लेफ्ट में भी थ्री ऐड किया तो राइट में भी थ्री ऐड करूँगा। जैसे मैंने लेफ्ट में ऐड कर दिया प्लस थ्री, तो ये मेरे पास क्या बन गया, फंक्शन एफ एक्स बन गया। F x is always greater than three. Yes, ये देखिए, मतलब एफ एक्स की वैल्यू, फंक्शन की वैल्यू कह लो या वाई की वैल्यू कह लो, हमेशा क्या होगी, थ्री से बड़ी होगी। ओके, हमेशा इसकी वैल्यू थ्री से बड़ी होगी। तो यदि मैं देखूँ इसको, ये वाई का डोमेन है, तो इसकी वैल्यू कहाँ से स्टार्ट हो रही है, थ्री से स्टार्ट हो रही है और इसकी वैल्यू जाते ही जा रही है। तो मिनिमम वैल्यू कितनी होगी इसकी बेटा, थ्री, और मैक्सिमम वैल्यू इसकी नॉट डिफाइंड, क्योंकि वैल्यू बढ़ती ही जा रही है। बोलो ये क्लियर हुआ कि नहीं हुआ?
तो ये आपने कैसे क्लियर कर लिया? एल्जेब्रिकली आपने क्लियर कर लिया। इसी तरीके से दिया हुआ है, देखिए f x equal to two x square plus one three, that is always greater than और इक्वल टू थ्री। ओके, तो यहाँ पे इसकी वैल्यू आपको क्या मिलेगी? मिनिमम वैल्यू थ्री मिलेगी, है ना। क्वेश्चन ने क्या कहा था? Find the maximum and minimum values. हाँ, तो हमने मैक्सिमम तो है नहीं इसमें, मिनिमम वैल्यू थ्री मिल जाएगी। अब इसमें यदि आप कहें कि किस पॉइंट पे थ्री मिलेगी, तो मिनिमम वैल्यू थ्री होने के लिए क्या होना पड़ेगा बेटा? इसको जीरो होना पड़ेगा। अगर आप चाहते हैं कि इसकी मिनिमम वैल्यू प्रोड्यूस करे, थ्री इसकी मिनिमम वैल्यू है, तो थ्री मिनिमम वैल्यू कब होगी बेटा? जब ये वाली चीज क्या हो जाएगी? जीरो हो जाएगी। तो हम क्या निकालेंगे? Point of minima. Point of minima. अगर हम चाहते हैं कि मिनिमम वैल्यू प्रोड्यूस करे तो two x plus one equal to क्या होना चाहिए? जीरो। बिकॉज जिस समय ये जीरो हो जाएगा इसकी वैल्यू कम से कम आएगी। Zero plus three equal to three. बाकी केसेस में वैल्यू बढ़ेगी, बट जीरो पर अगर आप इस टोटल टर्म को जीरो लेते हैं तो इसकी वैल्यू थ्री आएगी। तो two x plus one equal to zero means two x equal to minus one, मतलब एक्स इक्वल टू कितना? माइनस वन बाई टू। तो x equal to minus one by two जो है वो है आपका point of minima, point of minima. हालांकि इस क्वेश्चन में पूछा नहीं है, बट फिर भी मैंने बता दिया आपको कि x equal to one by two जो है माइनस वन बाई टू वो पॉइंट ऑफ minima है। और मिनिमम वैल्यू कितनी निकलेगी? थ्री। वो तो पता ही है कि थ्री निकलेगी। वैसे इन लोगों ने निकाल दिया है, एफ की वैल्यू आपने पुट कर दी, यहाँ पे एक्स की value minus one by two, तो ये वाला टर्म पूरा जीरो हो जाएगा। Two into minus one by two plus one का होल स्क्वायर और प्लस थ्री, तो ये थ्री निकलेगी। बोलिए क्लियर? पॉइंट ऑफ minima पर जो वैल्यू निकलती है वो मिनिमम वैल्यू है। अब आप देखिए, आप यहाँ पे कंफ्यूज हो रहे हैं। यहाँ पे जो पॉइंट ऑफ minima है, एक्स की जो वैल्यू है वो है माइनस वन बाई टू, उस पर जो मिनिमम वैल्यू निकली है बेटा फंक्शन की, वो निकली है थ्री। तो जो y की वैल्यू निकली है बेटा वो निकली है मिनिमम वैल्यू थ्री, और उसके लिए जो x की वैल्यू है वो है माइनस वन बाई टू। तो ये है पॉइंट ऑफ minima. समझ में आया कुछ? और इस पर जो वैल्यू निकल रही है वो है इसकी मिनिमम वैल्यू। एक x की वैल्यू है और एक y की वैल्यू है। समझ गए?
हाँ, पॉइंट ऑफ मिनिमम मतलब किस पॉइंट पर, और मिनिमम वैल्यू मतलब कितनी वैल्यू। तो इसमें यहाँ पे x equal to minus one by two point आ रहा है और उसकी वैल्यू कितनी निकल रही, थ्री। तो ये तो अभी आपने एल्जेब्रिकली नॉलेज लगा लिया। अब इसी को यदि आप डिफरेंशिएशन से करेंगे तो कैसे करेंगे, देखिए आपके पास में फंक्शन क्या है, एफ एक्स इक्वल टू है टू एक्स प्लस वन का होल स्क्वायर प्लस थ्री। साफ साफ दिख रहा है बेटा कि डोमेन कितनी है, माइनस इन्फिनिटी से प्लस इन्फिनिटी। क्वेश्चन ने कुछ नहीं कहा है, मतलब इस केस में आप क्या बता सकते हो, या तो आप लोकल maxima बता सकते हो या लोकल minima बता सकते हो। चलिए डिफरेंशिएट कर देता हूँ। एफ डैश एक्स कैसे होगा, टू बाहर आ जाएगा, एन एक्स की पावर एन माइनस वन, तो टू एक्स की पावर टू माइनस वन यानी कि पावर वन, फिर टू एक्स प्लस वन का होगा तो कितना हो जाएगा, two into one plus zero, यानी टू वन या टू, टू का टू से मल्टीप्लाई हो गया फोर, और यहाँ पे आ गया टू एक्स प्लस वन, यानी कि फोर टू जा eight x plus two, eight x plus four. ये आ गया आपके पास में एफ डैश एक्स। क्लियर है, यहीं तक ठीक है, एफ डैश एक्स ऊपर तक। ये देखिए this is f dash x, ये हमारे पास आ गया एफ डैश एक्स। अब हमको पता करना है कि ये फंक्शन कहाँ पर मैक्सिमम या मिनिमम दे रहा है, तो हम क्या करेंगे, क्रिटिकल पॉइंट, इसको नंबर वन दे दो। For critical point f dash x किससे कंपेयर होता है, जीरो से, यानी four into two x plus one equal to zero, तो two x plus one equal to zero, it means two x equal to, हाँ बेटा तभी तो रेस्ट पॉइंट मिलेगा ना, क्योंकि maxima एंड minima कहाँ पे हो सकते हैं, पॉइंट ऑफ रेस्ट पे। हाँ तो वही तो पता कर रहे हैं कि तुम कहाँ पे रेस्ट कर रहे हो भैया। तो इसने बोला भैया मैं x equal to minus one by two पे रेस्ट कर रहा हूँ। ओके, मतलब एक चीज समझ में आ गई, एक पॉइंट आया है, मतलब या तो फंक्शन का मैक्सिमम ही पॉइंट हो गए, पॉइंट ऑफ maxima या पॉइंट ऑफ minima. मतलब फंक्शन या तो मैक्सिमम वैल्यू ही प्रोड्यूस करेगा या मिनिमम वैल्यू ही प्रोड्यूस करेगा। क्लियर कि नॉट क्लियर? हम्म, तो x equal to minus one by two आ गया। पता लगाना है कि ये फंक्शन इस पॉइंट पर पॉइंट ऑफ maxima है कि पॉइंट ऑफ minima है। तो देखिए जरा, ये हमारे पास फंक्शन की वैल्यू क्या आई है, minus one by two. Clear बेटा? अब हम माइनस वन बाई टू के जस्ट पहले, माइनस वन बाई टू मतलब कितना होता है, माइनस जीरो पॉइंट फाइव। इसके जस्ट पहले का मैं एक पॉइंट ले लेता हूं, एक x equal to minus one. बोलो हाँ बेटा, और इसके बाद का point x equal to one होगा, या एक काम करो x equal to zero ही ले लो, वो भी तो जीरो पॉइंट फाइव के बाद में ही होगा। बोलिए हाँ या ना। अब मैं क्या निकालता हूँ बेटा, एफ डैश एक्स निकालता हूँ। तो x equal to minus one पर एफ डैश एक्स का निशान, तो एफ डैश एक्स मेरे पास कितना आया है बेटा, four into two x plus one. बोलो यस और नो। तो फोर तो पॉजिटिव है। हाँ हाँ हाँ, कोई भी पॉइंट, बस याद रहे कि एक माइनस वन बाई टू के पीछे और एक माइनस वन बाई टू के आगे, ठीक है ना। आप कोई भी पॉइंट ले सकते हैं, एक माइनस वन बाई टू के पीछे और एक माइनस वन बाई टू के आगे। तो बेटा एक आपने माइनस वन बाई टू के पीछे पॉइंट ले लिया, आप कोई भी पॉइंट ले सकते हैं, बस पीछे और आगे रहे। तो माइनस वन पर हमारे पास फंक्शन क्या है, एफ डैश एक्स क्या है, एफ डैश एक्स मेरे पास है फोर ब्रैकेट में टू एक्स प्लस वन, ये है टू एक्स प्लस वन। तो फोर पॉजिटिव है, ये तो पॉजिटिव ही रहेगा। अब एक्स की वैल्यू माइनस वन डालिए, तो टू इंटू माइनस वन यानी कि माइनस टू और प्लस का वन, मतलब कितना आ गया, ये भी पॉजिटिव और माइनस टू प्लस वन भी कितना आ गया, पॉजिटिव आ गया, क्योंकि प्लस वन आ गया। बोलिए यस की नो?
नो सर माइनस वन आएगा।
क्यों आएगा minus one? Minus two plus one minus one, हाँ बिल्कुल सही, बिल्कुल सही बोल रहे हैं, मैं तो चेक कर रहा था। तो यहाँ पे आ गया अपने पास में नेगेटिव, मतलब बेटा इसके इस तरफ जो फंक्शन है उसका स्लोप नेगेटिव है, मतलब डिक्रीजिंग है इस तरफ।
Yes sir.
बोलिए यस और नो।
Yes sir.
अब आगे देखते हैं, वन बाई टू के जीरो लेते हैं, तो एफ डैश एक्स की वैल्यू जीरो पे निकालते हैं। एफ डैश एक्स जो हमारे पास आया है एक्स इक्वल टू जीरो पर, तो ये है पॉजिटिव और two into zero, zero plus one यानी कि वन, तो बोलो आंसर क्या आ गया, पॉजिटिव आया कि नहीं आया?
Yes sir.
मतलब इस तरफ का स्लोप एफ डैश एक्स जो है आपका वो निगेटिव आ रहा है, और इधर का स्लोप एफ डैश एक्स का क्या आ रहा है अपने पास में, पॉजिटिव आ रहा है। तो बेटा जब भी स्लोप नेगेटिव से पॉजिटिव जाएगा, तो अगर आप नीचे से ऊपर की तरफ जाओगे तो आप जो पॉइंट आपका रेस्ट होगा वो बताइए, उस पर आपकी वैल्यू मिनिमम होगी कि मैक्सिमम होगी?
Minimum.
मिनिमम, मतलब आपको इस पॉइंट पर मिनिमम वैल्यू मिलेगी। तो जो हम ट्रेस करना चाह रहे थे कि कहीं भैया ये, ये कहीं सबसे ऊंचा पॉइंट है कि सबसे नीचा पॉइंट है, हमको पता, पता चल गया कि ये कौन सा पॉइंट है, सबसे नीचे वाला पॉइंट है। क्लियर हो गया?
सर ये यस सर।
ये पॉइंट ऑफ minima है।
सर ये ग्राफ ड्रॉ करना जरूरी नहीं है ना?
बोलिए। नहीं, कोई जरूरी नहीं है, वो तो मैं अपने से बता रहा हूँ। आपको केवल ये देखना है कि स्लोप निगेटिव से पॉजिटिव मतलब पॉइंट ऑफ minima, और अगर स्लोप यदि पॉजिटिव से निगेटिव मतलब पॉइंट ऑफ maxima, एक्स जो बनेगा आपका पॉइंट ऑफ maxima होगा। क्लियर कि not clear?
Yes sir.
बस ये समझने के लिए कि अगर स्लोप आपका निगेटिव से पॉजिटिव चेंज हो रहा है, बाएँ से दाएँ जाने पर अगर स्लोप आपका निगेटिव टू पॉजिटिव है तो जो पॉइंट आपने माना है वो पॉइंट आपका पॉइंट ऑफ minima है। और अगर स्लोप आपका स्लोप मतलब एफ डैश एक्स, हाँ ये लोकल ही कहलाएगा।
सर इसको लोकल कहेंगे ना?
इसलिए कहलाएगा क्योंकि बेटा आपके पास इसकी जिंदगी और इसकी मौत का पता नहीं है, पता नहीं ये कहाँ कितना आगे जाएगा। समझ गए?
Yes sir.
Absolute तब कहलाता है जब आपको पता हो कि इसका बर्थडे कब है, उसका डेड डे कब है। क्लियर कि not clear?
ये और सर अगर एक ही पॉइंट पता हो, जैसे कि इनिशिएटिंग पॉइंट क्लियर हो बट सर फाइनल पता नहीं तो?
नहीं, ऐसा तो वैसे क्वेश्चन होगा नहीं, और फिर भी यदि नहीं पता है तब भी आप गारंटी नहीं ले सकते हो। क्या पता वो अपने आखिरी मैच में ही सेंचुरी मार के आउट हुआ हो, सबसे ज्यादा रन।
Yes sir.
समझ गए ना?
Yes sir.
हाँ, तो बेटा ये अपने पास में फंक्शन फिलहाल निगेटिव से लेके पॉजिटिव में जा रहा है इसका slope. So f f dash x standing changing negative to positive. तो यहाँ पे लिखेंगे हम since across x equal to one by two है कि माइनस वन बाई टू, देखा जाए minus one by two, across x equal to minus one by two f dash x changing from negative to positive. समझ गए? मतलब इसके अक्रॉस जो स्लोप है निगेटिव टू पॉजिटिव, स्लोप यानी f dash x, derivative term जो है negative to positive. So x equal to minus one by two is point of minima. X equal to minus one by two जो होगा वो पॉइंट ऑफ minima होगा। अब यहाँ पर हम मिनिमम वैल्यू निकालते हैं। सो मिनिमम वैल्यू, अगर आपसे मिनिमम वैल्यू निकालनी है, क्योंकि मैक्सिमम तो निकल नहीं सकती है, कितनी होगी फंक्शन की value at one by two, एक minute, minus one by two. तो आपके पास क्वेश्चन क्या था फंक्शन का? फंक्शन का क्वेश्चन था आपके पास टू एक्स प्लस वन का whole square plus three. So two x plus one, two x की जगह minus one by two whole square two x plus one का होल स्क्वायर प्लस थ्री। देखिए तो टू से टू कैंसिल हो गया, ये कितना हो गया माइनस वन प्लस वन का whole square plus three. So बेटा ये हो गया जीरो, जीरो का स्क्वायर प्लस थ्री, आंसर कितना आएगा थ्री। सो ये आपके पास में थ्री इसकी वैल्यू आ चुकी है। ये कौन सी वैल्यू है इसकी फंक्शन की? ये इसकी मिनिमम वैल्यू है। और यदि पूरा नाम बोला जाए तो ये है लोकल मिनिमम वैल्यू। क्लियर कि not clear बेटा?
Yes sir.
सो ये इसकी लोकल मिनिमम वैल्यू ये देखिए थ्री आ चुकी है। अब हालाँकि बहुत इजी क्वेश्चन है, एल्जेब्रिक है तो वैसे ही बड़े आराम से दिख गया है। बाकी आप कर इस मेथड का भी यूज कर सकते हैं। समझ गए?
Yes sir.
हाँ, तो ये जो टेस्ट है यहाँ पे, यहाँ पे आपने कौन सा टेस्ट लगाया? इस टेस्ट को बोलते हैं फर्स्ट डेरिवेटिव टेस्ट, जिसमें आप एक बार डिफरेंशिएशन करके पता कर ले तो ये कहलाता है फर्स्ट डेरिवेटिव टेस्ट। बोलो क्लियर कि not clear?
Yes sir.
अब एक और टेस्ट होता है बेटा पता लगाने के लिए कि जो आपका पॉइंट आया है x equal to minus one by two, वो पॉइंट ऑफ maxima है कि पॉइंट ऑफ minima है। तो उस टेस्ट को बोलते हैं हम डबल डेरिवेटिव टेस्ट या सेकेंड डेरिवेटिव टेस्ट। उस टेस्ट को बोलते हैं हम सेकेंड डेरिवेटिव टेस्ट। तो इसी क्वेश्चन में देख लीजिए आपके पास में कैसे टेस्ट करेंगे उसको। आपने एफ डैश एक्स कितना निकाला था? एफ डैश एक्स आपने निकाला था I think four into two x plus one. हाँ बिल्कुल सही। तो एफ डैश एक्स आपने निकाला था four into two x plus one. फिर आपने क्या कर दिया, क्रिटिकल पॉइंट निकाला एफ डैश एक्स को जीरो करके, यानी कि four into two x plus one को जीरो करके आपने क्रिटिकल पॉइंट निकाला। तो कितना आ गया था, फोर जीरो के नीचे चला गया, two x plus one equal to zero बचा, मतलब two x equal to minus one, it means x equal to minus one by two आपके पास आया। ये आपका क्रिटिकल पॉइंट आ गया, x equal to minus one by two. ठीक है, बहुत बढ़िया। X equal to minus one by two आपका क्रिटिकल पॉइंट आ गया। ठीक है, आपने अब फर्स्ट डेरिवेटिव टेस्ट देख लिया, अब मैं आपको दिखा रहा हूं सेकेंड डेरिवेटिव टेस्ट। चुपचाप आप एफ डबल डैश एक्स निकाल लो, कितना आ जाएगा, फोर कांस्टेंट बाहर है, टू एक्स का हो जाएगा टू और प्लस कितना जीरो, तो आंसर आ गया एट। अब आप जो आपके पास पॉइंट आया है critical point x equal to minus one by two आया है, उस पे आप एफ डबल डैश एक्स का साइन चेक करो, चिन्ह चेक करो। तो एफ डबल डैश एक्स की वैल्यू कितनी आ रही है, देखिए आठ आ रही है। कितनी आ रही है बेटा, एट आ रही है। चलिए मैं एक बार थोड़ा सा और बताता हूं आपको।
Yes sir.
सबसे पहले आपके पास क्या दिया रहेगा, फंक्शन दिया रहेगा y equal to f x. आप एफ डैश एक्स निकालेंगे डिफ्रेंशिएट करके d by d x करके। फिर आप क्या निकालेंगे, एफ डैश एक्स को जीरो से कंपेयर करेंगे। एफ डैश एक्स को जीरो से कंपेयर करेंगे तो आपके पास एक्स की वैल्यू सी आ जाएगी, कोई वैल्यू सी आ जाएगी। फिर आप क्या करेंगे, फिर आप एफ डबल डैश एक्स निकालेंगे और इस एक्स की जगह इस सी को पुट करेंगे तो एफ डबल डैश सी निकल करके आएगा। अब जो एफ डबल डैश सी है वो देखिए क्या वो पॉजिटिव है? अगर एफ डबल डैश सी मतलब सी जो वैल्यू आई है उस पर डबल डेरिवेटिव अगर पॉजिटिव है, देन जो आपका x इक्वल टू सी है वो क्या होगा? वो पॉइंट ऑफ minima होगा अगर पॉजिटिव वैल्यू आ रही है। अगर एफ डबल डैश सी की वैल्यू नेगेटिव आ रही है तो उस पर then x equal to c जो होगा वो क्या होगा बेटा? वो पॉइंट ऑफ maxima होगा, ठीक है ना, वो पॉइंट ऑफ maxima होगा। अगर ठीक है, तो यदि पॉजिटिव वैल्यू आ रही है तो पॉइंट ऑफ minima मिलेगा, और अगर निगेटिव वैल्यू आ रही है तो पॉइंट ऑफ maxima मिलेगा। किसकी?
सर ये अपोजिट अपोजिट चीज है ना?
डबल डेरिवेटिव की। हाँ, अपोजिट मिलेगी, बिल्कुल सही। तो अब इसी क्वेश्चन को देखिए, आपके पास में x equal to minus one by two पर वैल्यू कितनी मिल रही है? एट मिल रही है, जो कि क्या है? ग्रेटर देन जीरो है। बोलो है कि नहीं है?
यस सर।
हाँ, अब भैया ग्रेटर देन जीरो है, एफ डबल डैश एक्स की वैल्यू ग्रेटर देन जीरो है, किस पर? माइनस वन बाई टू पर, क्योंकि वैल्यू इसकी फुल फ्लैश एट आ रही है, कुछ पुट ही नहीं कर सकते हो। तो x equal to minus one by two क्या होगा? ये क्या आई है? पॉजिटिव आई है ना, जीरो से बड़ा है, सो पॉजिटिव होने पर क्या होगा? X equal to minus one by two point of minima. अब आपको जो पसंद हो टेस्ट, वो टेस्ट आप लगा दें, चाहे आप फर्स्ट डेरिवेटिव लगा दें, चाहे आप सेकंड डेरिवेटिव लगा दें। मैं आपको सजेस्ट करूँगा।
सर अगर
हाँ बेटा बोलो।
सर अगर ये डबल डेरिवेटिव अपन ने निकाला ही वो जीरो होता फिर?
गुड क्वेश्चन। अगर डबल डेरिवेटिव जीरो हो जाता, अगर डबल डेरिवेटिव उस पॉइंट पर आपके पास क्या आ जाए, जीरो हो जाए, तो फिर आप निकालिए, क्या प्रोसीड करिए, ट्रिपल डेरिवेटिव। <laughs> फिर आपको ट्रिपल डेरिवेटिव निकालना है, और ट्रिपल डेरिवेटिव निकालने के बाद अगर वो भी जीरो हो जाए, है ना, अगर ट्रिपल डेरिवेटिव निकालने के बाद में अ, अगर डबल डेरिवेटिव जीरो हो गया और अगर ट्रिपल डेरिवेटिव इसके बाद यदि ट्रिपल डेरिवेटिव नॉन जीरो हो जाए, जीरो नहीं नॉन जीरो, तो हम क्या बोलते हैं, तो हम बोलते हैं एक सिचुएशन आएगी अभी मैं आपको बताऊँगा, जिसको बोलेंगे पॉइंट ऑफ इन्फ्लेक्शन। ये कहलाएगा पॉइंट ऑफ इन्फ्लेक्शन, ठीक है।
अगर नॉन ज़ीरो हो जाए।
Yes sir.
और अगर ज़ीरो हो जाए तो ना तो maxima है और ना तो minima है। ट्रिपल डेरिवेटिव यदि ज़ीरो आ जाए तो। क्लियर हुआ?
Yes sir.
चलिए, वो लेकिन दूसरी बात है, आपका काम इतने में ही हो जाएगा, है ना? अब जब क्वेश्चंस आएँगे तो उन उन केसेस को भी डिस्कस कर लेंगे। मैं आपसे बताना चाह रहा था कि सर हम क्या करें, फ़र्स्ट डेरिवेटिव लगाएँ कि सेकंड डेरिवेटिव? तो मैं आपको सजेस्ट करूँगा, जो सिंपल एल्जेब्रा के क्वेश्चन है, जिसमें पूरा एल्जेब्रा केवल न्यूमरेटर में है, आप उसमें डबल डेरिवेटिव टेस्ट लगाइए। और बाकी के जो क्वेश्चन बचेंगे उनमें आप क्या लगाइए, फ़र्स्ट डेरिवेटिव टेस्ट। ठीक है ना? सिंपल एल्जेब्रा वाले क्वेश्चन डबल डेरिवेटिव से फटाफट हो जाएँगे, अभी प्रैक्टिस आपकी हो जाएगी तो उड़ के बनेंगे क्वेश्चन। चलिए आइए देखते हैं next question third. The given function f x equal to nine x square plus twelve x plus two है, बताना है इसकी मैक्सिमम वैल्यू या मिनिमम वैल्यू क्या होगी। ध्यान से देखिए क्वेश्चन में आपको point of maxima point of minima नहीं बताना है कि किस पॉइंट पे होगी, केवल फ़ंक्शन की मैक्सिमम वैल्यू या मिनिमम वैल्यू बतानी है। फ़ंक्शन क्या है, nine x square plus twelve x plus two. तो एफ़ एक्स इक्वल टू मेरे पास है nine x square plus twelve x plus two. तो इसको मैं सिंपल लॉजिकल मेथड से कर लेता हूँ, कोई कैलकुलस इन्वॉल्व करने की भी जरूरत नहीं है। Nine x square plus twelve x plus two. तो ध्यान से देखिए, यदि मैं यहाँ से थ्री कॉमन ले लूँ तो
Sir eighteen x plus twelve हो जाएगा ना?
एटीन एक्स प्लस ट्वेल्व, बेटा तुम एफ़ डैश एक्स करने को करके बोल रही हो आप, मैं वो नहीं बोल रहा हूँ, मैं कुछ आपसे और बोल रहा हूँ।
First
देखिए जरा मैं क्या बोल रहा हूँ, इसको मैं लिख सकता हूँ थ्री एक्स का whole square plus two into three x into four, three x into four लिख सकता हूँ कि नहीं लिख सकता बोले बेटा, प्लस टू।
yes sir. Yes sir.
देखिए ध्यान से, क्या मैं इसको ऐसा लिख सकता हूँ? बिल्कुल लिख सकता हूँ भाई। थ्री एक्स का whole square nine x square, two three जा सिक्स, हाँ नहीं लिख सकता, यहाँ पे टू लिखूँगा,
No no sir.
अब लिख सकता हूँ।
Yes sir.
Clear?
Yes sir.
हाँ, अब थोड़ा सा देखिए, मुझे इसको होल स्क्वायर बनाना है तो मैं क्या करता हूँ, a square plus two a b की वैल्यू टू है, मुझे पता चल चुकी है। अब बी का होल स्क्वायर मतलब टू का स्क्वायर मैंने ऐड कर दिया और हिसाब बराबर करने के लिए मैंने टू का स्क्वायर माइनस भी कर दिया। बताओ कोई प्रॉब्लम क्वेश्चन में?
No sir.
और प्लस का टू वैसे ही का वैसे ही रख दिया। बोलिए क्लियर कि not clear?
Yes sir.
क्या यहाँ से यहाँ तक थ्री एक्स प्लस टू का होल स्क्वायर बन गया?
Yes sir.
और प्लस टू ये वाला और माइनस का फोर ये वाला। मतलब ये मेरे पास क्वेश्चन बन गया थ्री एक्स प्लस टू का whole square minus two. Clear के नॉट क्लियर?
Yes sir.
हाँ, अब ध्यान से देखिए, ये स्क्वायरिक टर्म है। थ्री एक्स प्लस टू की मिनिमम वैल्यू कितनी सेट होगी? ज़ीरो। और मैक्सिमम वैल्यू बढ़ती जाएगी। बोलो भाई यस की no? Three x plus two के होल स्क्वायर की, Sorry, क्योंकि होल स्क्वायर की मिनिमम वैल्यू ज़ीरो सेट होती है और उसकी वैल्यू बढ़ती जाती, यस की नो?
Yes sir. Yes sir.
तो यदि मैं इसमें दोनों तरफ माइनस टू ऐड कर दूँ तो थ्री एक्स प्लस टू का होल स्क्वायर और माइनस टू ऐड कर दूँ तो यहाँ पे भी जीरो माइनस टू हो जाएगा। मतलब मेरे पास ये क्या बन गया अपना फंक्शन, इस फंक्शन की वैल्यू माइनस टू से बड़ी होगी या बराबर होगी। क्लियर कि not clear?
Yes sir.
हाँ, मतलब इस फंक्शन की मिनिमम वैल्यू कितनी है? माइनस टू, और मैक्सिमम वैल्यू का पता नहीं है। तो यहाँ पे इस फंक्शन की मिनिमम वैल्यू कितनी होगी कि बेटा? माइनस टू, और maximum value not define. Clear कि not clear?
Yes sir.
हाँ, अब माइनस टू किस पर होगी? माइनस टू होने के लिए इस फंक्शन को मिनिमम होना पड़ेगा, और मिनिमम होने के लिए इसकी वैल्यू क्या होनी चाहिए? ज़ीरो। यस कि नो?
Yes sir.
हाँ भाई, आपकी ये वैल्यू, ये आपका फंक्शन आ रहा है, कम से कम क्या हो सकता है ये, जब ये जीरो हो जाएगा पूरा का पूरा टर्म, तो मिनिमम होने के लिए थ्री एक्स प्लस टू जो है आपका दैट शुड बी ज़ीरो, यानी three x equal to minus two, मतलब x equal to minus two by three. तो ये है आपका पॉइंट ऑफ minima. कुछ समझ में आया?
Yes sir.
तो ये सिंपल एल्जेब्रिक कंसेप्ट लगाए गए हैं यहाँ पे। ये देखिए, तो three x plus two equal to zero, तो ये वैल्यू आ गई आपकी x equal to minus two by three. But याद रखिए इस क्वेश्चन में पूछा नहीं है, इस क्वेश्चन में पूछा find the maximum and minimum values. मतलब इस क्वेश्चन का जो आंसर है आपका, बिल्कुल फैन बंद कर दो बेटा, इस क्वेश्चन का जो आपका आंसर है बेटा वो क्या सेट होगा आपका? आपका इस क्वेश्चन का आंसर जो है वो सेट होगा आपके पास में थ्री, है ना। तो इसकी जो वैल्यू है, एक मिनट एक मिनट एक मिनट एक मिनट एक मिनट, यहाँ पे हमने <clears throat> माइनस टू होगा बेटा सेट, गलत लिखा है इसमें ये। हाँ, तो इसकी जो मिनिमम वैल्यू, इसकी वैल्यू जो है फंक्शन की minimum value minus two set होगी, so it should be minus two. समझ में आया बेटा? ये गलत लिखा हुआ है यहाँ पे, थ्री थ्री कहाँ से हो जाएगा, माइनस टू होगा भैया।
Yes sir.
क्लियर?
Yes sir.
चलिए, तो मैंने आपको सारे मेथड सिखा दिए हैं, अब इससे ज़्यादा आप इस पे अप्लाई कर सकते हो। सिंगल डेरिवेटिव, डबल डेरिवेटिव आने वाले क्वेश्चन में। एक और क्वेश्चन देख लीजिए, बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है ये। The given,
sir इस क्वेश्चन में इन क्वेश्चन में नहीं अप्लाई हो सकते डबल डेरिवेटिव?
हाँ क्यों नहीं कर सकते हो, खूब करो, खूब करो।
सर वो ज्यादा सिंपल लग रहा है।
हाँ वो ठीक है ना, वो सीधी सीधी प्रोसीजर है। एक्चुअली ये ये लॉजिकल मेथड है, इसमें आपका दिमाग भिड़ाना पड़ेगा, बट इससे आंसर भी तुरंत आ रहे हैं ये। मगर ये उनसे बनेगा जिसके एलेवेंथ क्लास में डोमेन और रेंज के फंडे तगड़े हैं, तो उसको ये हेर फेर करना बनता है। ठीक है।
Yes sir.
हम्म अब जैसे ये क्वेश्चन है अपने पास में, minus of x minus one का होल स्क्वायर प्लस टेन, देखिएगा लॉजिक इसके। तो क्वेश्चन में बोला गया है माइनस ऑफ एक्स माइनस, ओहो, minus of x minus one का, ये एक्स माइनस वन का होल स्क्वायर प्लस टेन, कह रहा है इसकी बताइए मैक्सिमम या मिनिमम वैल्यू क्या होगी। अब दिमाग लगाइए इसको, ये आपके पास फंक्शन है, एक्चुअली ये आपको बनाना है, अपनी पिक्चर में इसको लेके आना है। तो पिक्चर कैसे बनेगी बेटा आपके पास में, आप जानते हैं, खुद से दिमाग लगाइए, since you know x minus one का होल स्क्वायर, बेटा किसी नंबर का होल स्क्वायर गिरे से गिरा क्या हो सकता है, जीरो या उससे बड़ा होगा। किसकी बात करी जा रही है, माइनस की, तो निगेटिव साइन का मल्टीप्लाई कर दो, मतलब माइनस एक्स माइनस वन का होल स्क्वायर।
Yes sir.
आपको पता होना चाहिए नेगेटिव साइन का मल्टीप्लाई होने से ये इनइक्वालिटीज पलट जाती है। फिर क्या कर रहा है इसमें, इसने इस फंक्शन बनाने के लिए इसमें हमको टेन को ऐड करना है, तो मैं भी टेन को ऐड कर देता हूँ। तो माइनस एक्स माइनस वन का होल स्क्वायर, लेफ्ट में इधर टेन ही ऐड किया, राइट में बेटा इधर टेन ऐड करा। So minus of x minus one का whole square plus ten, it should be less than ten. मतलब कि हमारे पास ये हमारा डिजाइनर फंक्शन बन चुका है और हम कहेंगे कि भैया जो अपना एफ एक्स है वो हर हालत में दस से छोटा आएगा। बोलो क्लियर हुआ कि नहीं हुआ?
Yes sir.
मतलब अब एफ एक्स अपना दस से छोटा आ रहा है, मतलब जो वैल्यू होगी दस से छोटी जाएगी, तो ये क्या हो गई इसकी मैक्सिमम वैल्यू। इसकी मिनिमम वैल्यू का पता नहीं है मगर ये मैक्सिमम वैल्यू है। बोलो क्लियर हुआ कि नहीं हुआ?
Yes sir.
मतलब फंक्शन की मैक्सिमम वैल्यू कितनी होगी, टेन। क्लियर कि not clear?
Yes sir.
तो इसका ग्राफ एक्चुअली कैसे बनेगा, इस तरीके से बनेगा। देखिए इसकी मैक्सिमम वैल्यू का पता टेन है, मिनिमम वैल्यू नीचे भगती जा रही है। क्लियर? सो इसकी मैक्सिमम वैल्यू कितनी हो गई, टेन।
बताइए क्या इसके पास कोई मिनिमम वैल्यू है? नो, कोई मिनिमम Value नहीं है।
No sir.
क्लियर कि not clear?
Yes sir.
Any problem?
No sir.
तो इस तरीके से ये लॉजिक वाले क्वेश्चन हैं और बाकी आप कर सकते हैं इसको अपने तरीके से, उससे करना हो बड़े तरीके से तो। क्लियर?
Yes sir.
हम्म। चलिए इस पे यदि आपसे ये भी पूछ लिए, हाँ बोलो क्या बेटा,
Sir ये सर ये स्लाइड सेंड कर दीजिएगा।
क्या बेटा?
स्लाइड को सेंड कर दीजिएगा।
ऑब्वियसली बेटा वो तो बिना बोले आपको मैं भेजता हूँ ना everyday।
Yes sir. Yes sir.
चलिए तो ये हो गई हमारी प्रोसेस। इसमें एक चीज़ और मैं बता रहा था कि ये आपकी मैक्सिमम वैल्यू दे रहा है, तो आपसे कोई बोले कि इसकी वैल्यू आपको मैक्सिमम कब मिलेगी, तो इसकी वैल्यू टेन देने के लिए इसे क्या होना पड़ेगा, जीरो होना पड़ेगा। बोलो यस की नो?
Yes sir.
तो मैक्सिमम वैल्यू देने के लिए x minus one should be zero, तो answer x equal to one. मतलब इसका जो पॉइंट ऑफ मैक्सिमम मिलेगा बेटा वो x equal to one मिलेगा। x equal to one में ये आपको अपनी मैक्सिमम वैल्यू देगा, ठीक है ना। सो इसका पॉइंट ऑफ मैक्सिमा कितना मिल जाएगा, x equal to one. ये देख लो। तो डोंट वरी, ये चीज़ें बेटा आपको धीरे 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 बनेगी, एकदम से नहीं बनेगी, ठीक है।
Yes sir.
आप क्वेश्चन करते जाइए, ये चीज़ें आपको धीरे धीरे बनेगी। चलिए बेटा, तो अब आपको स्टार्ट करना है अब इसके न्यूमेरिकल्स, न्यूमेरिकल्स लगाना स्टार्ट करिए, ठीक है। एंड I suggest बेटा आप एनसीईआरटी बुक है आपके पास तो आप न्यूमेरिकल इसके एग्जाम्पल से लगाइए, पहले एग्जाम्पल लगाइए फिर इसके एक्सरसाइज में आइए।
Yes sir.
डन?
Yes sir.
Okay.